असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में 12th क्लास कंप्यूटर का कंप्लीट गैस पेपर शेयर करने वाली हूं 42025 के लिए कंप्यूटर का जो पेपर होता है वो 75 प्लस मार्क्स का होता है अगर तो आप लोग यह गैस पेपर फोलो कर लेते हैं कंप्लीट गैस पेपर आप लोगों को में रहा है आप लोगों ने आल्ट वाल चीज़ा याद करनी है जो मैं इस फीडियो में बताऊंगी तो आप लोग 75 प्लस मार्क्स इजिली हसल कर सकते हैं कोई मुश्किल नहीं है क्योंकि आप लोगों को जो चीज़े मैंने यहां पर बताई हैं आप लोग ने जस्ट वही आद करनी है और आप लोग 75 प्लस मार्क्स अपने यहां से डन कर सकते हैं और बात आती है कि यह गैस पेपर कैसे बनाया गया तो पास्ट पेपर प्लस और यह कंप्लीट जो गैस पेपर है वो इन चार चीज़ों पर डिपेंट करता है और मेन बात यह है कि आप लोगों का गैस पर जो है ना वह एक्जामिनर्स की इंस्ट्रक्शन्स और उसके मताबिक आप लोगों को इसके अंदर कोईशन्स प्रवाइड किये गए हैं जो के इंपॉर्टन्ट थे और वही आप लोगों को इसमें बताये गए हैं तो आप लोगों ने जो भी चीज़े हैं इसमें वो सारी प्रिपेर करनी है कुछ भी नहीं चोड़ना और उनको अगर आप लोगों ने प्रिपेर करना है तो आप लोगों अभी सही उनको प्रिपेर कर है शो गैस पर पहले शू कर वाने से पहले मैं आप लोगों को पेरिंग स्कीम की तरफ ले चलती हूं जो मैंने बैने आप को ट्यु Ranit कि मैंने ट्वलिट क्लास की पार्इंग की सिंब ने लेते हैं अफ लूग offers की पी बिचन के थे लिते कि थोगा आप लोगों को यहां पे six six attempt करने होता है और 12 बार्वरा घ्लावते हैं यहां पर आप लोगो कोश्ण नमबर five कोश्ण नमब six six में सुम्ही कोई एक कोश्यन attempt करना होता है और इसके 8 मांक्स होते हैं next वů obligation सैंफ होना ची तरफ Q7 7 7 8 7 8 एज़र्टो महें ओते है और 9 पी यहां को ज़र्टो में यहां और इनके 16 प्राक्ष걸 होते हैं हम दोगों को सब्सक्रार से पर आफ्य算फு स्कीम आप लोगोंने देखिए कि एक तो अगर नइए देखिए तो डृटेल में वीडियो है यह आप लोगड़ों डीटेल में इसको सकते हैं और हम चलते हैं अपने सिदा के तरफ और देखते हैं हम लोग ने वहां पर इन पेरिंग स्किम के मताबिक इन चैप्टर्स के बिग जो questions अरेंच की हैं MC Qs का पार्ट अलग होगा और long का पार्ट अलग होगा और short का पार्ट अलग होगा और program program की बात की जाए तो short में जो program important है वो भी provide किये गया है and long के लिए भी provide किये गया है तो चलते है guest की तरफ और गैस के दरफ हम लोग आ चुकी है यहां पर सबसे पहले MC Qs का पार्ट है सबसे पहले हम लोगों को MC Qs देखने है उपर आप लोगों को बबल्स नजर आ रही है जो पेपर में हमें fill करनी होती है तो basically यह उपर इसलिए मैं provide करती हूँ था कि आप लोगों को यह अंदाजा हो जाए और यह याद हो कि आप लोगों ने इनको bubbles के अंदर fill करना होता है basically कुछ students होते हैं जो इसको paper के उपर ही bubbles fill कर लेते हैं या टिक लगा देते हैं तो आप लोग ने paper के उपर टिक नहीं लगाने होती है अगर आप लोग लगा रहे हैं तो papers के उपर ही bubble के साथ fill कर ले और side पे जो last paper के last page पे bubbles होती हैं यह वहाँ पर आप लोगों को bubbles fill करनी होती है और bubble जो fill करनी होती है मैं बदाया हुए है कि आप लोगों ने dry pen से करना होता है लीक्वड पन सेगीigorना होताई लीकवड पन में इंक पन आता है या तो pointers आते हैं markers आते हैं और ग्लू में ब्लू पन आता है ब्लू पन से यापकों लोगों नेशचीफ भीकता है क्योंकि वह प्रइइंग होती है तो निल चल्सेड़ करना है यह bubble के अंदर ही हम लोगों को fill करना चाहिए pen के साथ, बबल के बाहिर हम लोगों का अगर निशान आ जाता है तो हम लोगों का वो consider नहीं होता, तो यह computerized check होते हैं, जिसकी वज़े से आप लोगों का यह गला तो हो सकता है, यह teachers वे गारा चेक नहीं करते हैं, कि आप लोगो कब गलत कोंसीडर होगा So MCQs solve करते हुए आप लोगों ने इन चीज़ों का खास क्या रखना है अब यहां पर जितने भी MCQs है उनमें कुछ MCQs यहां पर गलत भी होंगे आप लोगों को वहां पर मैंने ना अठीक करके भी प्रोवाइड की आप लोगों देखेंगे के कुछ MCQs लगाया गए थे पिर उनको बाद में रिमूव करके उनके correct answers लगाया गए थे तो आप लोगों ने सबसे पहले यह करना है यहां पर यह गलत हो गए थे और वहां पर दुबारा से उनको देख कर लगाया गया क्यूंकि हर एक MCQs का जो answer होता है वो correct बताना होता है और इतने ज़्यादा MCQs होते हैं कि उनमें ना mixing हो जाती है उनके answers लगाने में तो आप लोगों ने पहले तो यह करना है कि पहले खुद से इनके answers imagine करने है कि आप लोहोंको लग रहे कि यहाइस का अंसर हो सकता है तो बाद में आपने it's answer देखना है ताकि आप लोगोंको खुद से ही idea हो कि आप Vide coconutки की तैयारी है यहां ने यहाँ पर बहुट्पने MCQs को भी देखना है और आप लोगों के यहीं पर सब mcqs मिल रहे हैं आप लोग ने अपने exercise जो बुक्स के अंदर exercise है ना उनके mcqs को भी देख लेना है और यहां पर भी provide होंगे वो आप लोग देखेंगे अच्छा यहां पर मैं टिक से लगा रही हूँ अगर मैं यहां पर bubble लगाने लग जाओ ना तो बीच में mixing हो जाती है वो जो यहां पर आप लोगों को confirm पता नहीं चलेगा किसका क्या option है इसलिए मैं यहां पर टिक लगा कर आप लोगों को बता रही हूँ लेकिन paper में आप लोगों ने बिल्कुल lesson नहीं करना आप लोगों महाँ पर bubble से ही fill करना है अपना जो भी answer होगा अब बात कर लेते हैं कि paper के अंदर कोई ऐसा excuse आ गया जो आप लोगों को नहीं आता बिल्कुल भी आप लोगों को बहुत ज़दा confuse कर रहा है तो आप लोगों ने उस excuse पर time waste नहीं करना आप लोगों ने वो वाले excuse पहले attempt करना start करना है जो आप लोगों को अच्छे आते हैं उसके बाद आप लोगों ने उन excuse पर आना है जो आप लोगों को बस average आते हैं उनको इसली रिमेंबर करें कि हम लोग ने इसको किस तरहां से करें और आप लोग अपमेरे माइन को सेट करके कि आप लोग के पास कोई मतलब के just giant गयें तो इस किसम की कोई tension में होगी कि अभी और major factors करें कि अगर आप लोग इसे लिए अच्छे तरिके से फोकस करेंगे तो आप लोग उनका ansers भी देखा जाए तो वह किस सथा से ना से बेसिकलि हमें ऑर सी है तो इसका अंदाज़त किसरहन से लगाया जाए कि आप लोगों को doh都點 स्टेट्मन को परना है सही तरह की से स्टेट्मन को परने के बाद आप लोगों जब अपनी option पर आते हैं तो आप लोगों ने अपनी иск तो है कि कौन से आपसर जो और इसके साथ जो आप लोग अच्छा लगए क्योंकि confusion यहाँ पे यह आती है, कि सम्… आप लोग महां पे options तो देख लेते हैं, कि यह तीन ठीक लगई हैं, यह दो ठीक लगई हैं. जब दो options आती हैं न तो उनके दर्मियान गड़बड हो जाती है, है कि अम लोग इन दो में से कौन सी लगा है दोनों ही ठीक लगा नहीं हैं तो उन दो जो फलोग वो लगा हैं जिसकी तरफ आप छाए जिसकी तरफ आपको mindset ज्यादा जा रहा है उस आप दिमाग से अगर सोचेंगे ना उन दोनों उप्शन में से कोई एक तो बिसके लिए अप गलत ही लगाएंगे आपने अपने दिमाग को उस टाइम पे नहीं चलाना जिस आप लोग उस टाइम पर यह देखें कि आपकी जो आईज हैं या आपका माइंड को कुछ अंदर स एक फील आता है कि मुझे यह लगाना चाहिए अब उस टाइम पर सोचेंगे इसका क्या हो सकता है तो आप उस टाइम पर गलत बेसिकलिए यह चीज़े बहुत जादा होती है तो आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना है और MCQS करने के लिए बेस्ट वी यह है कि आप लोग अपने न्यू सेशन स्टार्ट करें तो आप लोग अपने हर चैप्टर को क्लियर लिए और अच्छे तरीके से कंप्लीट एक दफ़र रीड किया करें ताकि आप लोगों को उस चैप्टर के अंदर चीज़ों का पता चले क्योंकि पेपर के अंदर MCQS इस तरह की इंपोर्टन है तो बुक के अंदर जितने भी टोपिक्स होते हैं बेसिकली उनको सबको पढ़ना चाहिए एक दफ़र रीड करना चाहिए बेसिकली अगर आप लोगों को चाहिए कि वो रीड करें एक दफ़र शोट कोशन्स में भी यह होता है लोंग में भी यह होता है कि आप लोग कहते हैं लोंग तो बिसिकली जोते हैं वो मेंन में टॉपिक्स जोते हैं वही होते हैं शोट की बात की जाए तो उनमें कुछ ऐसे कुशन्स आ जाते हैं जो हम लोग सोचते हैं कि हम लोगों ने यह नहीं किये हुए और पेपर के दौरान आ जाते हैं और हम कहते ने यह आउट अफ्स लेबस बना देते हैं और बाद में सारे फिर हम पर आके इल्जाम लगाएंगे कि हमने जो यह यह पर बनाया सही नहीं बनाया तो वह ऐसा क्यूं करेंगे उनको इससे कोई बैनिफिट गया नुकसान तो है बैनिफिट नहीं है तो वह अपना नुकसान हो चुके हैं मैंने यहाँ पर आप लोगों को 300 mcqs प्रवाइड किये हुए हैं और अभी से ही याद करेंगे तो अच्छा हो जाएगा कि आप लोगों की preparation हो जाएगी अगर आप लोग कह रहे हैं कि आप लोग इनको रख लेते हैं या screenshot ले लेते हैं तो आप लोग preparation स्टार्ट करेंगे papers की तो basically आप लोग पेपर के टाइम तक इन सब को रवियन अच्छे से कर सकेंगे और दिन में आप लोग अपना कोई याद कर लेना है और आप लोगों जो हैं वो यहाँ पर इनकी screenshot लेकर याद कर लेते हैं लेकिन मैंने का कि आप लोगों को paper से related important instructions देनी चाहिए जो आप लोगों के लिए बहुत ज़दा important है और आप लोगों को इनके बारे में पता होना चाहिए अगर आप लोग papers के अंदर बहुत ज़दा अच्छे grades हासिल करना चाहते हैं या आप लोग चाहते हैं कि आप एक टोप पर बनें तो आप लोगों को इंस्ट्रक्शन के बारे में पता होना चाहिए आप लोगों को examiner के mindset के बारे में पता होना चाहिए आप लोगों को important चीज़ें select करने के और कौन सी चीज़े पेपर के लिए important हैं तो इन चीज़ों के बारे में आप लोगों को idea होना चाहिए कि कहां से आती है book के अंदर हम लोग क्या क्या preparation करें unimportant चीज़ों को किस तरहां से recall करें यह सारी चीज़े आपनों को पता होना चाहिए कि आप लोगोंने unimportant चीज़ों को भी importance देनी है क्यों के book के अंदर अब कोई भी चीज़े ऐसी नहया जो unimportant रह चुकी हैं क्योंकि हैं कि आप लोग पीछे देख चुकर हैं कि आप लोगं को पैपर के अंदर वह चीज़े देखने को मिली हैं जो आप लोगं को लगता था Tak Badham ।Sumb Times aisah होता है कि आप लोग जो हैना वह िखोड़ देते हैं जो आप लोगं को लगता है कि यह पेपर में लोग जो है ना मैं इसलिए आप लोगों को यहां पर यह कह रही हूं कि आप लोगों ने जानी इंपोर्टन टॉपिक्स है ना उनको रीड जरूर करना है उनको छोड़ना ही नहीं है कि इस लहाज से छोड़ा जाए कि हम लोग जो है ना इनको करेंगे तो टाइम वेस्ट रहे होंगे आप लोगों उनका स्क्रीनशोट एजली ले सकते हैं ताके ना वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाती है और स्टूडेंस होते हैं वह इरिटेट हो जाते हैं बहुत जादा लंबी वीडियो देखने से उनको इंस्ट्रक्शन नहीं चाहिए होती उनको गया ना कि मेरा इसमें कोई भला नहीं है आप लोगों को मैंने इसलिए बताया ताकि आप लोग इन चीज़ों के बारे में इनफॉर्मेशन रखें और पेपर से रिलेटिड आप लोग कभी भी जो है ना परिशान ना हों कि स्टूडेंट्स के सप्ली वगारा आजाना और मा करती है और अगर सम्टाइम्स कुछ नहीं भी आ रहा होता तो इनफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा काम कर जाती है तो आप लोगों को सब्जेक्टिव टाइप डिस्कूस करवांगी शोर्ट एंड लोंग तो आप लोगों के यहां पर कोईशन चो रहे हैं जिस्ट आप लो को जो ना स्लोली स्क्रोल डाउन करती रहूंगी और आप लोग इनको नोट कर लें नोट बुक में निशान लगा लें या तो फिर आप लोग इनका स्क्रीन शोट ले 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 और देखा जाए तो जितने भी हां पर कुश्चन्स हैं फिलहाल अभी तो थियोरी से जाए ना तो आप लोग बिसी कलिक दो उसी से उस कोसिन से ही रिलेटिट को इकषिन अगर रा स्टेट्मंट गर या वारियाबल की च्ज्रेंज कर तो बैसिक्ली आप लोग उनके इसली कर सकते हैं यह हमारे जो है ना प्रॉग्राम से रिलेटिट कोसिंस रहे हैं में पु वडियो देख सकते हैं यह आप लोग यहाँ पर नज़र आरहा है इसके में आप लोग को यहां पर दिर्धि मैं भून ज़िए है इसंप है इसमें आप लोग को यहां पर डइस्टृट्ट सारय कुछ वहाँ पे शो करवाया, आटपुट वहाँ पे शो और होगी कैसे कैसे आप लोग इनको करते हैं सो बेसिकली देखा जा है तो मैं प्रोग्रामिंग से रिलेटेड भी वीडियोज वगारा जो है ना अप्लोड करूंगी बेसिकली टाइम नहीं है तो मैं आप लोगों को यहां पर गैस पेपर्स वगारा जो हैं प्रोग्रामिंग से रिलेटेड भी जो है ना वीडियोज वगारा आप लोगों को मिलेंगे इस चैनल पर बहुत ज्यादा इजी वे में समझाया जाता है और ताके ना अगले बंदे को समझ आ जाए और उसे अगर कोई चीज वहां पर नहीं भी समझ आए तो कमेंट सेक्शन में वो पोच सकता है ताके मैं उसको उस टाइम पर जवाब भी दे देती हूं कि आपको जो है यह समझ नहीं आई तो मैं उस टाइम पर उसको उसका आंसर भी दे प्राइल से एलेटेट और नोर्मलाइजेशन से एलेटेट इन यह जो हैना इंपोर्टन टॉपिक्स है आप लोगों ने इनको नहीं चोड़ना कर से और प्राम्स और सी लैंग्वीज से रिलेटिड कोई भी कुश्चन यहां पर जितने भी कुश्चन्स हैं वो प्रवाइड किया गया है आप लोगों ने वो देखने आप लोगों से कह सकते हैं कि स्टैरिक को इस वे में प्रिंट करवाएं और वोवल्स के बारे में पूल सकते है कि वोवल्स प्रिंट करवाएं बैसिकली इस तरह के ही कुश्चन्स आते हैं तो आप लोगों के अगर प्रैक्टिस होगी ना तो आप लोग इनको इसलिए सॉल्ट कर सकेंगे और यहां पर जैसे कि यह बताया हुआ है कि इस पैटरिन में और इस पैटरिन में इसको शो अब आप लोगों को पर ट्वेंट करता है कि आप लोगों ने यह कब करना है और कितना करना कैसे करना है मैं आप लोगों को यह करूंगी कि आप लोग इनको अभी सही स्टार्ट करें याद करना अगर सारे नहीं कर रहें तो आप लोग थोड़े पांच पांच दस करके इन को एक एक दिन में याद करें और जिस्ट इनको ही प्रपेर करें तब आपनों को बुक से याद करने की फिर कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी जिस्ट आप लोग आंसर्स के लिए बुक की तरफ जा सकते हैं या गायर्ड की तरफ जा सकते हैं